हरे कृष्णा, राधे राधे। तो भक्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है kishori kripa चैनल में। और आज का जो ब्लॉग है ये है प्रयाग संगम का। और आज मैं आपको संगम के दर्शन कराने वाली हूँ और भी ऐसे तीर्थ स्थानों के दर्शन कराने वाली हूँ। तो हम लोग बनारस से सीधा जो है प्रयाग चले गए थे। वहाँ जाते ही हमने रूम लिया और आप यकीन नहीं मानेंगे, हमें रूम के लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना पड़ा। नहीं तो कहते हैं कि पहले से सारी बुकिंग करानी पड़ती है, लेकिन हमारे साथ ठाकुर जी थे, सच में हमें किसी बात की कोई भी दिक्कत नहीं हुई और रूम भी हमें बहुत अच्छे से मिल गया। और यहाँ पर देखिए, हमने जो है यहाँ पर ठाकुर जी को साइड में एक टेबल है, उस पर जो है उनका जो मैं कपड़ा रख के लाई थी उस पर मैंने कर दिया है विराजमान। और बस अब हम यहाँ पर जो है अच्छे से फ्रेश होंगे, हाथ मुंह धो के, और फिर हम जाएंगे sangam snan के लिए। तो सफ़र काफ़ी अच्छा रहा हम लोगों का बनारस से और इलाहाबाद तक का, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई सफ़र में। और सच में हमारी पहले से कोई भी प्लानिंग नहीं थी, कैसे सारी चीज़ें हो गई अचानक से हमें पता ही नहीं चला। नहीं तो कई बार ऐसा होता है हम कई जगह जाने का हम जो है प्लान करते रह जाते हैं लेकिन जा ही नहीं पाते। तो देखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं संगम और देख हमारे ठाकुर जी जो हैं वो आए हैं हमारे साथ यहाँ पर यमुना महारानी के दर्शन करने के लिए। तो आप संगम का जानते ही होंगे कि संगम में तीन नदियों का मिलन होता है, गंगा और यमुना और सरस्वती। तो हम जो है बिल्कुल बीचों बीच में जाएंगे जहाँ पर कि संगम हुआ था तीनों नदियों का, हम वहाँ पर जाकर के स्नान करेंगे। तो हमने सबसे पहले यहाँ पर बोट कर ली है और ठाकुर जी देखिए आराम से बैठे हुए हैं यहाँ पर स्नान करने के लिए हम लोग जा रहे हैं। और वैसे तो पहले भी एक घाट पड़ता है, वहाँ पर भी लोग स्नान करते हैं, लेकिन हम जो है इधर के घाट पे आए हैं जहाँ पर कि तीनों नदियों का संगम होता है। और मैं आपको बता दूं ये संध्या का समय है, तकरीबन जो है पाँच बज रहे हैं इस समय पर शाम के। और आप देख सकते हैं जो यमुना महारानी है इनका जो कलर है पानी का वो थोड़ा सा काला काला है। और यमुना नदी जो होती है इनका जो पानी होता है वो ठहराव रहता है, और जो गंगा नदी होती है उनका पानी हमेशा चलता रहता है, बहता रहता है तेज़ी से। तो अब हम जा रहे हैं बिल्कुल नदी के बीचों बीच स्नान करने के लिए। और यहाँ पर हम आ चुके हैं, देखिए बहुत अच्छा लग रहा है चारों तरफ। और लेकिन यहाँ पर ना थोड़ा सा वीडियो वगैरह बनाना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है, क्योंकि बिल्कुल बीचों बीच में जाके हमें स्नान करना होता है और सारी चीज़ें संभालना, सारी चीज़ें करना बहुत थोड़ा सा अलग हो जाता है। लेकिन अभी हम लोग बोट में थे तो बहुत अच्छे से वीडियो बन भी रही थी, और लेकिन उसके बाद जो है बड़ी दिक्कत आ रही थी। और आप देख सकते हैं जो सूर्य देवता हैं उनकी रोशनी में जो जल है कितना अच्छा लग रहा है। और हमारे ठाकुर जी जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हैं क्योंकि उन्हें यमुना महारानी के दर्शन हो रहे हैं।
तो यहाँ पर हम आ गए हैं देखिए बीचों बीच, और ये जो पंडित जी बैठे हैं ये यहाँ पर नारियल का जो है संकल्प कराते हैं। तो सबसे पहले जो है मेरे बेटे ने स्नान किया, उसके बाद जो है मैं और मेरे हस्बैंड दोनों लोग गए और वहाँ पर स्नान, सबसे पहले मैंने स्नान किया, उसके बाद हमने ठाकुर जी को स्नान कराया। तो यहाँ पर जो है पानी ना आप देख सकते हैं अलग ही, आपको शायद पता नहीं वीडियो में नज़र आ रहा है कि नहीं, खारा पानी अलग से दिखाई देता है और गंगा जी का जो जल है वो अलग साफ एकदम दिखाई देता है। और यहाँ पर देखिए ठाकुर जी कितने प्रसन्न हैं और बहुत अच्छा लग रहा था। और संध्या का समय था, बिल्कुल भी पानी ना ठंडा नहीं लग रहा था, ना ही गर्म लग रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं था, नॉर्मल वाटर था बिल्कुल। और स्नान करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था। और ठाकुर जी देखिए, मैं अपने हस्बैंड से कह रही थी अरे धीरे धीरे <laughs> उनकी नाक में ना पानी ना भर जाए कहीं, तो बस ऐसे करके, और बड़ा अच्छा लग रहा था, बड़ा अच्छा लग रहा था। उसके बाद हमने स्नान करा के ठाकुर जी को तैयार किया और फिर हमने उनको बोट में बिठा दिया। और अब कर रहे हैं हमारे ठाकुर जी संगम नौका विहार। तो ये वही ड्रेस है जो कि मैं घर से बना के लाई थी, तो इनको ये ड्रेस जो है संगम में यानी कि प्रयाग में पहननी थी। और आप ना देख सकते हैं हमारे ठाकुर जी कितने सुंदर लग रहे हैं और कितना इंजॉय कर रहे हैं। आप उनके फेस को देखकर ही बता सकते हैं कि एक अलग सी खुशी थी उनके चेहरे पे। उसके बाद थोड़ी सी हमने शॉपिंग की वहाँ से और प्रसाद वगैरह लिया, जो भी चीज़ें लेनी थी, गंगाजल लिया हमने। और उसके बाद जो है हम शामिल हो गए शाम की संध्या आरती में। तो ganga ji ki aarti हो रही थी, तो यहाँ पर जो है दीप तैयार किया जा रहा है। और यहाँ पर ना मेरे ठाकुर जी के ना बहुत ही सुंदर दर्शन हो रहे थे। चारों तरफ अंधेरा था, केवल ये जो दीप जल रहा था इतना बड़ा, केवल उसी की रोशनी थी और चारों तरफ आप देख सकते हैं अंधेरा ही अंधेरा था। लेकिन मेरे ठाकुर जी ना बिल्कुल एक, कैसे बताऊं मैं आपको, इतनी चमक आ रही थी ना उनके अंदर, और आँखों में एक अलग सा वो था, तेज था उनके चेहरे पे। और सारे भक्तजन इतना प्रेम कर रहे थे उनको, मैं आपको क्या बताऊं, बहुत अच्छा लग रहा था। और हमने जो है फिर पूरी आरती वहाँ पर सुनी, आरती ली हम लोगों ने, प्रसाद लिया, उसके बाद हम लोग वहाँ से निकले। लेकिन हम लोग जितनी भी देर वहाँ रहे ना, सच में वहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा था और इतनी पॉजिटिविटी थी ना वहाँ पे कि मैं आपको क्या बताऊँ। और ठाकुर जी की वजह से ना हमें जो श्रद्धालु मिलते हैं ना, जो भक्तजन मिलते हैं, वो ठाकुर जी के साथ साथ हमसे भी इतना प्रेम करने लगते हैं, इतनी अच्छी बातें करने लगते हैं कि कि मन ना एकदम खुश हो जाता है। वैसे भी ना कृष्ण भक्तों को ना राधे राधे कहने वाले भक्त बहुत बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं। तो आरती के बाद, अच्छा मैं बताऊं आपको, जब हम लोग घर पे आए ना तो सब लोगों ने बताया कि जो ganga ji ki aarti होती है ना, वो बहुत ही किस्मत वालों को देखने को मिलती है। जब हमने ये सुना ना तो सच में आंखें भर आईं कि अच्छा ऐसा भी कुछ होता है, हमें तो ऐसा पता ही नहीं था। ये सब हमारे ठाकुर जी की ही वजह से हो पाया है।
उसके बाद हम लोग गए बड़े हनुमान जी के मंदिर, जो संकट मोचन हनुमान जी हैं, संगम नदी के पास ही में है और ये बहुत ही प्रसिद्ध हनुमान जी हैं। इन्हें जो है लेटे हुए हनुमान जी के नाम से भी जाना जाता है और आप दर्शन कर लीजिए। और बहुत अच्छा लग रहा था, यहाँ पर भी बहुत बड़ा मंदिर है हनुमान जी का और शनिवार मंगलवार तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहती है। और ये हैं हमारे राम जी, सीता मैया और लक्ष्मण जी। तो ये उसी मंदिर की कुछ फ़ोटो हैं। उसके बाद हम लोग देखिए हमारे ठाकुर जी ने जो है माला पहन रखी है और हमारे ठाकुर जी तो ना जहाँ जहाँ भी गए वहाँ वहाँ उनको माला ज़रूर पहनाई गई सच में। और ये है नौ लखा मंदिर और ये भी जो है संगम नदी के पास ही में है, तो हम लोग यहाँ पर भी दर्शन करने गए थे। लेकिन ये सारी फुटेज जो हैं ये बाहर की ही हैं, अंदर से कोई भी फ़ोटो नहीं लेने देते हैं। अच्छा, इसके बाद हम गए यहाँ पर ये नवग्रह मंदिर। ये बहुत ही सुंदर लगा मुझे ये मंदिर, सच में आप देख सकते हैं बहुत सुंदर मंदिर था ये। और हमें तो पता ही नहीं था कि हमें कहाँ कहाँ जाना है, लेकिन पता नहीं कैसे कैसे हम लोग पूछते हुए और वहाँ तक पहुँच गए। और बहुत सुंदर जगह थी ये, यहाँ पर खाटू श्याम जी भी थे। और ये देखिए ये बैठी हैं सरस्वती माता, बहुत सुंदर लग रही थी, मैं आपको क्या बताऊँ। और यहाँ पर देखिए कितने सुंदर ये सारी चीज़ें बनी हुई हैं। उसके बाद हम अंदर गए मंदिर में, खाटू श्याम जी के दर्शन किए हमने। और दुर्गा माता थी, लक्ष्मी माता थी, राधा कृष्ण भगवान थे, मतलब एकदम सोने की मूर्तियाँ और चांदी के मंदिर, बहुत सुंदर जगह थी, आप ये समझ लीजिए। और देखते ही ना बस सिर्फ देखते ही रह जा रहे थे और वहाँ की फ़ोटो हम नहीं ले पाए क्योंकि अंदर जो है कैमरा अलाउ नहीं था। और उसके बाद हम गए आनंद भवन। तो ये जो कुछ फुटेज हैं ये हैं आनंद भवन की और ये भी अच्छी जगह है घूमने के लिए, लेकिन हम लोग यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं रुके, 20-25 मिनट ही रुके होंगे। बस थोड़ा सा एंजॉय किया और थोड़ा कुछ खाए पिए और फिर हम जो है अपने होटल को वापस आ गए। तो बस इस तरह से हम लोग प्रयाग भी घूम लिए और बनारस भी घूम लिए। तो यही था हमारा टूर। और बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर फ़ोटो लेना अलाउ नहीं था, लेकिन वहाँ की तस्वीरें हमारी इन आँखों में बस गई हैं। सच में बहुत अच्छा लगा और हम सब ने मिलके बहुत ही इंजॉय किया। तो आपको वीडियो पसंद आया हो तो।